सलमान खान ने कभी नहीं सोचा था कि साउथ का एक एक्टर आकर उनके कैरियर को बचाएगा। 2002 से 2007 तक का समय सलमान खान के करियर का सबसे बेकार समय था, जब उनकी बहुत बड़ी बड़ी फ़िल्में लगातार फ्लॉप हो रही थीं। उनकी फ़िल्म नो एंट्री, मैंने प्यार क्यों किया, जलवा, गर्व, ऐसी बड़ी फ़िल्में फ्लॉप हो गई थीं। सलमान खान को लगने लगा था अब मैं और आगे नहीं जा पाऊँगा, लेकिन तब ये एक साउथ के एक्टर डायरेक्टर सलमान खान की ज़िंदगी में आए थे। नाम था प्रभुदेवा। वैसे हम इन्हें एक बहुत ही अच्छे डांसर के रूप में ज़्यादा जानते हैं। जब सलमान खान की मुलाकात प्रभुदेवा से हुई तो प्रभुदेवा सलमान खान को एक बहुत बड़ी एक्शन फ़िल्म वांटेड दी। पूरा बॉलीवुड कह रहा था कि सलमान ये फ़िल्म मत करो, साउथ का एक नया डायरेक्टर है उसको क्या पता कि यहाँ की पब्लिक को क्या देखना है। लेकिन सलमान खान ने कहा कि मैं फ्लॉप तो दे ही रहा हूँ, एक और सही। फिर सलमान खान डायरेक्टर प्रभुदेवा के साथ मिलकर एक ऐसी फ़िल्म वांटेड दी जिससे सलमान खान का।